आइए हम आपको आज karele Gosht बनाना सिखाते हैं। ये बहुत ही इजी और सिंपल है। तो चलिए आपको दिखाते हैं ये कैसे बनेगा। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए एक किलो गोश्त, स्पाइसेस हैं, तीन मीडियम साइज्ड अनियंस, लहसुन यानी कि गार्लिक, हमारे kareley हैं, इसको इंग्लिश में bitter gourds कहते हैं, टोमेटोज़ हैं और अनियंस हैं। इसमें आप तीन भी मीडियम साइज़ ले सकते हैं, हमारे स्मॉल हैं, और ग्रीन चिलीज़ हैं। अब बारी आ गई हमारे bitter gourds की, यानी कि हमारे kareley. इनको तैयार करने के लिए हम इनको अच्छी तरह पहले काट लेंगे इस तरह, और फिर इसको सॉल्ट के अंदर रख देंगे ताकि ये नरम हो जाए। उसके बाद ही हम इसको वॉश कर लेंगे। टेन मिनट्स आपने रखना है सॉल्ट के साथ। उसके बाद ऐसे आप देखें अच्छी तरह वॉश कर लें ताकि जो नमक है उसमें से निकल जाए। चलते हैं अपने अनियंस की तरफ। हमारे जो अनियंस हैं अच्छी तरह काट के हाई हीट पे उनको हम फ्राई करेंगे ताकि अच्छा सा उनका ब्राउन सा कलर आ जाए। और फ्राई करने के लिए हम तीन टेबलस्पून ऑयल के यूज़ करेंगे। वेजिटेबल ऑयल, ऑलिव ऑयल आप जो यूज़ करना चाहते हैं आप भी यूज़ करें। दूसरी साइड पे हमारे जो kareley हैं उनको भी हमने फ्राई करना है। ज़्यादा ऑयल नहीं लेंगे हम, इनको हम थोड़े से ऑयल में फ्राई करेंगे। इनको फ्राई करने के लिए हम सिर्फ six around six tablespoons oil के यूज़ करेंगे। कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि वो बहुत सारे ऑयल में इनको फ्राई करते हैं, मगर हम जो है हम हम ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ करेंगे ताकि स्लोली फ्राई है। और जो हमारे अनियंस हैं उनका इस तरह लाइट सा ब्राउन कलर लाना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है इनको, वरना आपका टेस्ट जो है वो अच्छा नहीं रहेगा। और जो हमारा गोश्त था वो भी अब इसमें डाल देंगे। पानी की बारी आ गई। गोश्त जो है काफ़ी जगह पे डिफरेंट होता है, हम जो है उस हिसाब से डालेंगे जब तक ये अच्छी तरह गोश्त जो गल ना जाए। तो अराउंड वन एंड हाफ़ कप हम यूज़ कर रहे हैं, आप ज़्यादा यूज़ करें अगर आपका गोश्त थोड़ी लेट गलता है। स्पाइसेस की तरफ चलते हैं। चिली पाउडर है वन एंड हाफ़ टी स्पून, हल्दी है एक आधा टीस्पून, सॉल्ट है आप हस्बे ज़ायका यूज़ करें, अगर हम हम एक टीस्पून यूज़ करेंगे। अच्छी तरह इसको अब मिक्स कर लें।
अब बारी आ गई हमारे टोमेटोज़ की। टोमेटोज़ जो हमने डालने हैं, आप अपनी मर्ज़ी से यूज़ करेंगे। हम जो है फ्रीज़ हुए हुए टोमेटोज़ यूज़ कर रहे हैं, जो है ये खुद ही मिक्स हो जाते हैं। फ्रेश भी आप यूज़ कर सकते हैं, फ्रेश काट के आप डाल लें, मगर ज़रूर अपना काम आप इजी कर सकते हैं। फ्रीज़र की टोमेटोज़ भी यूज़ कर सकते हैं। कवर जो है हमने 10 से 15 मिनट यानी 10 टू 15 मिनट्स तक के लिए करने हैं। चलते हैं अपने करेलों की तरफ। kareley जो हैं हमने ऐसे स्लोली फ्राई करते रहना है, उसमें आप चम्मच मारते रहेंगे ताकि ये स्लोली पके। ये आप देख सकते हैं हम करेलों का ध्यान रख रहे हैं, बहुत ज़्यादा नीचे से लग ना जाए इसलिए। चलते हैं अपने अनियंस की तरफ। अनियंस जो है हमने अब वो भी चॉप कर लेंगे ताकि ये रेडी हो जाएं हमारे नेक्स्ट स्टेप के लिए। और जो हमारे टोमेटोज़ थे आप देख सकते हैं अच्छी तरह को काट लेंगे। ये रेडी बस होने वाले हैं। देखिए आपको नज़र आ रहा है कि इनका कलर चेंज हो रहा है, डार्क हो रहे हैं ये। ये आप देखें हमारे जो टोमेटोज़ थे वो अच्छी तरह इसमें ख़ुद ही मिक्स हो गए हैं, काटा भी नहीं हमने, बस वो अंदर ही मिक्स हो गए। तो अगर आप फ्रीज़ हुए भी यूज़ करेंगे तो बहुत ईजी है। ये जो चीज़ें हमने तैयार की हैं उसके साथ ही हम धनिया भी इस्तेमाल कर रहे हैं। करेलों को हम देखते रहेंगे अपने। ये आप देख सकते हैं ये पक रहे हैं अच्छी तरह। कुछ देर बाद हम आपको अब दिखाते हैं कि किस तरह हमें चाहिए kareley. ये देखें अच्छी तरह ये अच्छी तरह फ्राई हो गए हैं, अच्छी तरह पक गए हैं हमारे kareley. अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसा कलर चाहिए, ज़्यादा भी नहीं करने हमने इनको ब्राउन, बस ऐसा ऐसा डार्क सा कलर चाहिए हमें। चलिए इनको साइड पे रख देते हैं, ऐसे निकाल लेते हैं, क्योंकि इसी पॉट को हम अब दोबारा यूज़ करेंगे। जो हमने प्याज काटा था वो इसमें डालेंगे हम अपना। ये हो गया हमारा प्याज। इस प्याज में हमने अब 5 टेबलस्पून ऑयल के यूज़ करने हैं और इसको अब हम सेम तरीके से फ्राई करेंगे, ब्राउन सा कलर लाना है।
चलते हैं अपने Gosht की तरफ। ये आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह पक रहा है, पानी जो है इसमें से वेपोरेट हो रहा है, देखें आप। अब आपको दिखाते हैं कुछ देर बाद ये किस तरह हो जाएगा Gosht हमारा पकने के बाद कुछ देर तक। ये देखें अच्छी तरह जो सारा पानी था इसमें वो इवेपोरेट हो गया है। अब रह गया सिर्फ Gosht. और Gosht जो है ज़रूर चेक करें कि गल गया है। ये हो गया हमारा प्याज जो है, कुछ देर बाद हमारा प्याज इससे ब्राउन सा कलर आ जाएगा और उसके अंदर हम अपने जो टोमेटोज़ थे और जो हमारी ग्रीन चिली थी वो डाल देंगे। अब साथ ही जो हमारे kareley थे वो इसके साथ डाल देंगे। ये देखिए हमारे kareley इस तरह कितने अच्छे बने हैं कि अलहदा अलहदा हो रहे हैं, बिल्कुल इस तरह बनने चाहिए। और इसको अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। साथ ही जो Gosht तैयार किया था हमने वो भी इसमें डाल देंगे। और अच्छी तरह इसको मिक्स भी कर लेंगे हम। कुछ देर के लिए हम अब इसको कवर करेंगे अराउंड twenty to twenty five minutes तक के लिए। और जो हीट है वो अब हम लो पे कर देंगे। देखिए हम सिक्स से टू पे ले आए हैं इसको। कुछ देर बाद तैयार हो गए हमारे kareley, आप देख सकते हैं। और इनमें जो है हम इस पर कोरिएंडर यानी कि जो हमारा धनिया है उसे हम गार्निश करेंगे। देखें बहुत ही मज़ेदार kareley तैयार हो गए हैं हमारे। इन करेलों को हम इंजॉय करने के लिए साथ रोटियां बनाएंगे। Thank you for watching. Subscribe, like and share करना ना भूलें और वीडियोस के लिए। और ज़रूर कोई क्वेश्चंस हैं तो नीचे लिख दें। और आपकी स्क्रीन पे हमारी और कुछ वीडियोस हैं वो भी आप देख सकते हैं। Thank you.